नमस्कार, इस वीडियो में बात करेंगे top five richest person in India in two thousand twenty two. Bharat के पांच सबसे अमीर व्यक्ति के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में उनका नाम, ऑक्यूपेशन और इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले नंबर पे जो व्यक्ति हैं उनका नाम है गौतम अदानी। गौतम अदानी भारत के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। यह डाटा पांच मई दो हज़ार बाईस के हिसाब से तैयार किया गया है। आने वाले समय में वेल्थ की संख्या आगे पीछे हो सकती है। गौतम अदानी एंड फैमिली भारत के सबसे अमीर व्यक्ति हैं और ये दुनिया के पांचवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इनका नेटवर्थ पांच मई दो हज़ार बाईस के हिसाब से एक सौ चौबीस बिलियन डॉलर है। हाल में ही इनकी संपत्ति में दो पॉइंट नौ बिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है। इनके बारे में और अगर आगे देखें तो इनका जन्म अहमदाबाद गुजरात में हुआ है। इनका उम्र अभी उनसठ साल है। इनका डेट ऑफ बर्थ है चौबीस जून उन्नीस सौ बासठ। इनका पूरा नाम है गौतम शांतिलाल अदानी। ये भारतीय हैं। ये अदानी ग्रुप के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं और यह अदानी फाउंडेशन के प्रेसिडेंट भी हैं। इनकी धर्मपत्नी का नाम है प्रीति अदानी। इनके दो बच्चे हैं, दोनों लड़के हैं। रिलेटिव्स में परिधि अदानी इनकी डॉटर इन लॉ है और प्रणव अदानी इनके नेफ्यू हैं। इनके सोर्स ऑफ वेल्थ है इंफ्रास्ट्रक्चर, कमोडिटीज और सेल्फ मेड ये हैं। Gautam Adani commodity, sports, power generation, transmission, real estate, defence, airport and data centre के मालिक हैं। इनका सोर्स ऑफ वेल्थ इन्हीं से है। अगर इनकी वेल्थ ऑफ हिस्ट्री के बारे में बात करें, वेल्थ हिस्ट्री के बारे में, तो दो हज़ार सोलह से लेकर के दो हज़ार बीस तक काफी आपको लाइन बराबर दिख रहा है। इसके पीछे वजह यह है कि इनका ग्रोथ इसमें ज्यादा हुआ नहीं है। दो हज़ार बीस से लेकर के दो हज़ार बाईस में इनके वेल्थ में काफी ज्यादा इजाफा हुआ है। पैंडेमिक के बाद काफी सारे इनके जो स्टॉक्स थे उनमें उड़ान आया है। लेकिन अगर आप अदानी के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं तो आप एक बार फंडामेंटल एनालिसिस शुरू कर लीजिएगा, जानकारी आपको होनी चाहिए। वजह यह है कि इनके ज्यादातर स्टॉक्स आपको डेप्ट में मिलेंगे और ऐसे स्टॉक्स हैं जिनकी फंडामेंटल्स उतनी अच्छी है नहीं। अदानी विलमार, अदानी पोर्ट्स ऐसे स्टॉक्स हैं जिसके फंडामेंटल अभी के हिसाब से बेहतर हैं। इस वीडियो में जो भी आपको बताया जा रहा है ये कोई क्रिटिसिज्म नहीं है, लेकिन ज्यादातर लोग वीडियो देख करके जैसे top five richest person of India का लिस्ट बनाया गया है इसके हिसाब से इन्वेस्ट कर देंगे इनके स्टॉक्स में। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि टॉप फाइव में है तो हमेशा टॉप फाइव में रहेंगे। बहुत सारे रीजंस होते हैं किन्हीं के भी वेल्थ को बढ़ने का और घटने का। दूसरे नंबर के जो सबसे अमीर व्यक्ति हैं उनका नाम है मुकेश अम्बानी। मुकेश अम्बानी का नेटवर्थ है एक सौ बिलियन डॉलर। लास्ट कुछ दिनों में इनका नेटवर्थ टू बिलियन से डाउन गया है one point nine two percent से। इसके पीछे वजह है मार्केट की गतिविधि। किसी भी व्यक्ति के बारे में अगर बात करते हैं जो रिचेस्ट पर्सन की लिस्ट में है तो उनका पैसा उनके पास कैश में नहीं होता है, उनका पैसा स्टॉक्स में होता है, किसी अदर कंपनी में इन्वेस्टमेंट होता है। तो अभी मार्केट का डाउनफॉल थोड़ा चल रहा है, इसी वजह से जो इनका स्टॉक्स का मार्केट वैल्यू है वो थोड़ा डाउन हुआ है। इसी वजह से मुकेश अम्बानी का जो नेटवर्थ है वो आपको डाउन शो कर रहा है। दो हज़ार इक्कीस में ये भारत के सबसे अमीर व्यक्ति थे और ये काफी दिनों से रिलायंस इंडस्ट्रीज पर काम करते आ रहे हैं, काफी इन्होंने मेहनत किया है। ये भी देश के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं और पूरे विश्व के आठवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। ये रिलायंस इंडस्ट्रीज के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं। इनके बारे में और बात करें तो इनका पूरा नाम है मुकेश धीरूभाई अंबानी। इनका डेट ऑफ बर्थ है उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन।
इनकी उम्र अभी पैंसठ साल है। एदन कॉलोनी ऑफ एदन में इनका जन्म हुआ था, जो अभी यमन में है। नेशनैलिटी इंडियन है। अल्मा मीटर इन्होंने जो हमसे पढ़ाई की है Saint Xavier College, Mumbai Institute of Chemical Technology और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से ये ड्रॉप आउट रह चुके हैं। ऑक्यूपेशन ये है रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन एंड एम डी। इनकी धर्मपत्नी का नाम है नीता अंबानी। इनके तीन लड़के, दो लड़के हैं, तीन लड़, एक लड़की है, तीन बच्चे इनके। पेरेंट्स, इनके पिता का नाम है धीरूभाई अंबानी फादर, जिन्होंने रिलायंस को शुरू किया है, और इनकी माँ का नाम है कोकिलाबेन अंबानी। रिलेटिव्स में इनके एक भाई है अनिल अंबानी। एक समय पे ये विश्व के छठे सबसे अमीर व्यक्ति थे। अभी काफी बुरी हालत चल रही है because इनका बिजनेस कुछ ज्यादा आगे बढ़ नहीं पा रहा है। वजह बहुत सारे रीजंस है, लेकिन अभी भी ये कमबैक करने की तैयारी में है। और इनकी भाभी है टीना अंबानी, जो पहले फिल्म एक्ट्रेस रह चुकी है। इनका सोर्स ऑफ वेल्थ डाइवर्सिफाइड है, हालांकि सोर्स ऑफ वेल्थ इनका पेट्रोकेमिकल्स, टेलीकॉम और रिटेल सेक्टर से है। अगर इनके वेल्थ का ग्राफ देखें तो दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार सोलह तक काफी डाउन रहा है। दो हज़ार सोलह से लेकर के दो हज़ार उन्नीस तक थोड़ा ग्राफ था, फिर दो हज़ार बीस में पेंडेमिक की वजह से नीचे आया था। उसके बाद जो आपको यहाँ पे कर्व दिख रहा है दो हज़ार बीस से लेकर के दो हज़ार बाईस तक, पूरे विश्व में सबसे ज्यादा फंडिंग और इन्वेस्टमेंट रिलायंस इंडस्ट्रीज को ही मिला है। कोविड के समय में काफी ज्यादा इनके स्टॉक्स का दाम बढ़ा, काफी ज्यादा इन्होंने रिटर्न भी दिया और ये काफी रैपिडली काफी फास्ट ग्रो कर रहे हैं। दो हज़ार सोलह सत्रह के आसपास से इनका जो चढ़ाव था वो काफी ऊपर हो गया। उसी समय जियो का आगमन हुआ था। तीसरे नंबर के जो सबसे अमीर व्यक्ति हैं उनका नाम है shiv nadar. shiv nadar के बारे में आप लोग आप लोगों ने कम ही सुना होगा। अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो आप जान रहे होंगे। अभी shiv nadar का नेटवर्थ है छब्बीस पॉइंट दो बिलियन डॉलर और ये विश्व के फिफ्टी फोर्थ रिचेस्ट पर्सन है। इनके बारे में बात करें, इनका पूरा नाम है shiv nadar. इनका जन्म चौदह जुलाई उन्नीस सौ पैंतालीस को हुआ था, यानी ये इंडिपेंडेंट इंडिया से पहले इनका जन्म हुआ है। मद्रास प्रेसिडेंसी में हुआ है, ब्रिटिश इंडिया उस समय था। अल्मा मीटर इन्होंने पढ़ाई की है P S G college of technology. इनको एच सी एल टेक्नोलॉजी के फाउंडर के नाम से S S N college of engineering और shiv nadar यूनिवर्सिटी के फाउंडर के नाम से जाना जाता है। एच सी एल टेक इंडिया का one of the best I T hub है। I T company नहीं, आप इसको I T hub कर सकते हैं। इनकी स्पाउस का नाम है किरण नदार। इनकी एक बेटी है रोशनी नदार। रिलेटिव्स एस एन बालाकृष्ण इनके भाई हैं। अवार्ड से इन्हें पद्म भूषण से दो हज़ार आठ में सम्मानित किया गया है। इनके सोर्स ऑफ वेल्थ हैं सॉफ्टवेयर सर्विसेज और ये सेल्फ मेड है और इनका रेसिडेंस है दिल्ली इंडिया में। इनके वेल्थ के बारे में बात करें तो दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक इनका जो वेल्थ है वो थोड़ा बढ़ा है। उसके बाद लेकर के दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार बीस तक वेल्थ काफी एवरेज रहा है और दो हज़ार बीस से लेकर के दो हज़ार बाईस में काफी ग्रो हुआ है। अगर आप ध्यान देंगे, ज्यादातर जो भी रिसर्च पर्सन है या फिर जो भी बिजनेसमैन है उनका दो हज़ार बीस से लेकर दो हज़ार बाईस तक में काफी ज्यादा वेल्थ बढ़ा है। इसके पीछे वजह है कोविड के बाद से वर्ल्ड और खास करके इंडिया में टेक्नोलॉजी का काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। अब लोग ऑनलाइन शिफ्ट हो रहे हैं, तो जो भी टेक ड्रिवन बिजनेसेस हैं उनको काफी ज्यादा फायदा हुआ है। चौथे नंबर के जो सबसे अमीर व्यक्ति है उनका नाम है cyrus poonawalla. cyrus poonawalla के बारे में आपने जानना ही होगा। आपने पूनावाला नाम सुना होगा, आपने cyrus poonawalla का नाम नहीं सुना है तो आप पूनावाला नाम सुनेंगे। कोविड के समय में अगर भारत को एक अच्छा होप मिला तो वो पूनावाला फैमिली की तरफ से था।
cyrus poonawalla का नेटवर्थ है तेईस पॉइंट तीन बिलियन डॉलर। पिछले हाल के कुछ दिनों में इनका वेल्थ चौदह मिलियन डॉलर नीचे गया है और ये विश्व के अभी चौसठवें अमीर व्यक्ति हैं। इनके बारे में थोड़ी और बात करें, इनका जन्म उन्नीस सौ इकतालीस में हुआ था, अभी इनकी उम्र इक्यासी साल है। नेशनैलिटी इंडियन है। इनका education Brihan Maharashtra college of commerce से हुआ है। ऑक्यूपेशन बिजनेसमैन है। उन्नीस सौ छियासठ से एक्टिव है। इनको सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के फाउंडर के तौर पर जाना जाता है। इनकी धर्मपत्नी का नाम है वीलू पूनावाला, जिनकी मृत्यु दो हज़ार दस में हुई है। इनके बच्चे हैं आदार पूनावाला। आपने इनके बारे में सुना होगा क्योंकि जो भी आप वैक्सीन ले रहे हैं, वैक्सीन में इनका सबसे बड़ा then है और इनको अवार्ड मिल चुका है। पद्मश्री दो हज़ार पांच में मिला और पद्म भूषण दो हज़ार बाईस में मिला। इनके सोर्स ऑफ वेल्थ वैक्सीन है। रेसिडेंस इनका पुणे इंडिया में है। इनके वेल्थ ग्राफ को देखें तो दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार बीस तक काफी एवरेज रहा है। दो हज़ार बीस से लेकर के दो हज़ार बाईस तक काफी बड़ा जंप आपको दिख रहा है। इसके पीछे वजह है दो हज़ार बीस के बाद जो इनका वैक्सीनेशन का काम शुरू हुआ काफी बड़े लेवल पर था और इन्होंने इंडिया को बहुत राहत दिया है। पांचवें नंबर के सबसे अमीर व्यक्ति का नाम है radhakishan damani. आप इनके बारे में सुने होंगे स्कैम उन्नीस सौ बिरानवे मूवी से, स्कैम नाइनटीन नाइंटी टू। हालांकि इनका जो पब्लिक प्रेजेंस है वो काफी कम है, काफी कम अपीयर रहते हैं पब्लिक के सामने, काफी डाउन टू अर्थ पर्सन है ये radhakishan damani. आप इनको जान रहे हैं उन्नीस सौ बिरानवे के बाद से, लेकिन स्टॉक मार्केट में जो इन्वेस्ट करते हैं या फिर डी मार्ट जो आप जाते हैं, डी मार्ट इन्हीं का है। radhakishan damani का नेटवर्थ है अठारह पॉइंट नौ बिलियन डॉलर। हाल ही में इनके नेटवर्थ में तीन सौ अड़तालीस मिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है, जो एक पॉइंट आठ आठ परसेंट है इनके वेल्थ में। अभी ये विश्व के सतासी सबसे सतासीवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं, सत्तासी नंबर पे हैं। इनके बारे में थोड़ी और बात करें, इनका जन्म सोलह अगस्त उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। इनकी उम्र अभी सड़सठ साल है। नेशनैलिटी इंडियन है। इनके तीन बच्चे हैं। रेसिडेंस इनका मुंबई में है। ऑक्यूपेशन बिजनेसमैन है और इन्वेस्टर है। जी हाँ, स्टॉक मार्केट में बहुत लंबे समय से इन्वेस्टर रहे हैं। जी हाँ, ये स्टॉक मार्केट में काफी लंबे समय से एक्टिव रहे हैं, काफी लंबे समय से इन्वेस्टर रहे हैं, उसके बाद ही ये बिजनेसमैन बने हैं। ये फाउंडर ऑफ डीमार्ट के तौर पर जाने जाते हैं। इनके सोर्स ऑफ वेल्थ हैं रिटेल, इन्वेस्टमेंट, सेल्फ मेड। अभी ये मुंबई इंडिया में रह रहे हैं। इनके वेल्थ में देखें तो दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार बाईस तक में इनका वेल्थ काफी बढ़ा है। इनके बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है नहीं, सो इतना इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई जा रहा है। इनका पब्लिक अपीयरेंस कम है। इस वीडियो में जो सबसे ज्यादा जो प्रचलित आदमी है आपको मुकेश अम्बानी और अदानी दिखेंगे। अंबानी काफी लंबे समय से हैं क्योंकि इनका मीडिया प्रेजेंस अच्छा रहता है और अदानी हाल ही कुछ दिनों में आए हैं। इवन दो हज़ार सत्रह के बाद अब अदानी के बारे में ज्यादा सुन रहे हैं। हाल फिलहाल में ही अदानी के ऊपर सुचेता दलाल ने काफी बड़ा कंट्रोवर्सी किया था। हालांकि उन्होंने काफी चीज उजागर किया। रिटेल इन्वेस्टर जब भी आप इन्वेस्ट करते हैं किसी भी कंपनी में, किसी भी रिचेस्ट पर्सन की कंपनी में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो आप एक बार फंडामेंटल एनालिसिस कर लीजिए। अगर शॉर्ट टर्म के लिए कर रहे हैं तो टेक्निकल एनालिसिस कीजिए, उसके बाद इन्वेस्ट कीजिए। उम्मीद है आपको इस वीडियो से जानकारी मिली होगी। ऐसे ही फाइनेंशियल एजुकेशन, स्टॉक मार्केट से संबंधित वीडियोस के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। Thanks for watching.